दोस्तों आज आपके बीच में आके बहुत अच्छा लग रहा है सीधे जेल से आपके बीच में आया हूँ और पेवा में मेरी खास रिष्टेदारी है मैं बताता हूँ कैसे मेरा छोटा भाई है उसका नाम है सरदार भगवन सिंग मान पंजाब का मुख्य मंत्री वो मेरा छोटा भाई है भाई से भी ज़्यादा है उसका ससुराल पेवा में है उनके ससुर यहां पे आये हैं सरदार इंदरजीत सिंग जी वो अभी हमारे साथ इसे होटल में किसी गाड़ी में बैटे होंगे मैं भी आने से पहले वगवन्तमान से बात कर रहा था तो पेवा की धर्ती के साथ हमारे रिष्टेदारी है इतना तो मेरा हग बनता यह कहने का यहां से एक भी वोट बीजेपी को नी जाना चीए जिनोंने मेरे को कह सकता हूं पटकी बात एक भी वोट नी जाना चीए उस पार्टी को जिसने मेरे को जेल वेजा था गलब कर नहीं कह रहा है इन्होंने सोला मार्च को चुना घोशित हुए 21 मार्च को इन्होंने मेरे को पकड़ के जेल में डाल दिया इसका मतलब यह चाहते हैं केजरी वाल को चना परचार नी करने देना डर्टे हैं केजरी वाल से इसका मतलब मैं सोच रहा था मैं एक छोटा सा अदमी हमारी चोटी सी पार्टी है मेरे को इन्होंने जेल में क्यों डाला मेरा कसूर क्या है मेरा कसूर यह है मैंने दिल्ली में गरीबों के बच्चों के स्कूल अच्छे कर दिया सरकारी स्कूल अच्छे बढा रहे हैं गरीबों के बच्चों के लिए अच्छी पढ़ाई का इंतिजाम कर दिया अब कल नतीजे आएं। दस्वी और बारणी के लिए के स्कूलों के सरकारी स्कूलों के पूरे दैश में सबसे इच्टे नतीजे दिल्ली के अंदर आएं। मेरा ये कसूर है मेरा कसूर है पहले दिल्ली में लंबे लंबे पावर कट लगते थे 10-10 घंटे बिचली नहीं आया करती थी अब पिछले 5 साल से जब से हमारी सरकार बनी है 24 घंटे बिचली आती है और फ्री बिचली आती है ये मेरा कसूर है मेरा कसूर है मैंने दिल्ली वालों के लिए महला के लिए बना दिये शांदार सरकारी अस्पटाल बना दिये सबका इलाज मुफ्ट कर दिया ये मेरा कसूर है और सोचो दोस्तो जब मैं जेल गया दिली वालों की मैंने सारी दवाईयां मुफ्त कर दी लेकिन जब मैं जेल गया मेरे को इन्होंने पंदरा दिन तक शुगर की बिमारी की मैं शुगर का मरीजू जी शुगर का मरीजू इंसुलिन लेता हूं डेली बावन यूनिट जब मै तिहार जेल में था इन लोगों ने मेरे को इंसुलिन बंद कर दी 15 दिन तक इंसुलिन योगी मेरी 300 पॉंच गई साड़े 300 पॉंच गई शुगर मैंने इनको का मेरा लिवर खराब हो जाएगा किड्नी खराब हो जाएगा ऐसा इन्नों ने मेरे साथ सलूप करा ये मेरा कसूर है मेरा कसूर है अब दिल्ली के हर महीला को हजार हजार रुपे हर महीने उसके बैंके काउंट में लिया करूंगा है दोस्तों अभी मेरे को बीस दिन की मौलत मिली है कि चिनाप परचार कराओ यह तो मैं आप लोगों की खिर्पा है जनता की इतनी अवाज उठी कि मेरे को बेल मिल गई नहीं तो उपर वाला है लेकिन है विश्वास करते है उपर वाला है अब जिस दिन बटन दोंगे अगर तो आप ने कमल का बटन दोया मैं जेल चला जाओंगा और अगर आपने जालू का बेटन दबाया मेरे को दुबारा भी जेल जाना है अब आपके उपर है जो जो यह मुद्दा केवर इसका नहीं है यह मुद्दा है कौन-कौन चाहता है केजरीवाल जेल जाए और कौन-कौन चाहता है केजरीवाल जेल ना जाए जो जो जिस दिन बटन दवाने जाओ मन में ये सोच लेना कि एक रिवाल को जेल भेज़ना है कि भी भेज़ना है दूसरी बार दिल्ली का मुख्य मंत्रियों आज से तीन साड़े तीन साल पहले मैं देख रहा हूँ आप में से बहुत सारे किसान हैं कि नहीं है पूरे देश क किसान खासकर हर्याने और पंजाब के किसान दिल्ली के लिए रववाना होई से नको दिल्ली में और गुष्नें दिया विए नहीं को बड़ा बुरा लगा मेरी केभी कि नि पुलिस हमारे पास नहीं हुआ कि पर फोसलंग होती किसानों के बूल डर लगा दिये सिमेंट के कीने ठोक दी इन्होंने किसानों को दिल्ली में नहीं घुसने दिया जैसे कि किसान गुष्ण नहीं इनके पिताजी की दिल्ली है दिल्ली जैस्ट के 140 करोड़ लोगों की आपकी दिल्ली है इस वार ऐसा बटन दवाना ऐसा बटन दवाना इन लोगों को दिल्ली के करें दिल़् के बार करबें करें कि दिल्ली के नegen promise पिछली के पाहा ना ही आफ हमारी पहलवान बेटिया पहमारी पहलवान बेटियों के सात्थ इनहें बत्तमीजी करी देखा आप लगों ने गसीडगसीड़ के और जिस आदमी ने वहमारी बेटियों एक साथ बत्तमीजी करी जिस इस ने उनके समान प्रझाप डाला इसके बेंटको टिकेट दे इनको सारे अरियाना के लोगों को ये अंगूठा दिखारे हैं जो करना है कर लो इस वर करके लिखादे ङृग को कुज जिन लोगों ने हमारी पहलवान बेटियों की जब पर आप डाली इस वर बटन दबागे उनको ऐसा सबक सिखाना ऐसा सबक सिखाना दुआ है हमारी बेटियों के साथ बत्तमीजी करते हैं और जो बत्तमीजी करते हैं सब्सक्राइब करते हैं अब पूरे देश के अंदर हाल आप इनके खिलाप हो रहे हैं हार रहे हैं पूरी तरह से पीज़ेपी वाले आर रहे हैं कि नहीं आर रहे हैं मैं गिना देता हूं आपको हर्याने में आर रहे हैं राजसान में आर रहे हैं महाराष्ट्र में इनकी पंगाल में हो रही है दिल्ली में हो रही है पंजाब में हो रही है और बढ़ कहीं ही रही बाई साथ यह कह रहे हैं कि 400 पार मैं आज आपको लिद्के दे रहा हूं इनकी 230 से ज़्यादा सीथ नहीं आतीगा मोजी सरकार नहीं बन रही चार जून को मोजी सरकार नहीं बन रही और इतिहास बताता है देश के अंदर जब भी क्रांटी हुई है हर्याने से शुरू हुई है क्रांटी है हर्याने भी हर्यानवी वीर पुरुश होते हैं हर्यानवी जे होते हैं वो बाद उर्खों होते हैं सारी करांटी हर्याने से शुरू हुई है इंडिया घडंदन को दस कि लस्रेट से यह इंडियाह घड़ंदन को दोगे मैंन अधो सब्वोगों को मैंने करनी पड़ेगी ङसी किऊ अब आजश का यह मोजी गारंटी में की आइट हर्जी गारंटी या उन्होंने गारंटी दिथी 15-15 लाख रुपए आये किसी के उन्होंने गारंटी दिथी एक साल में 2 करोड नौकरी दूगा किसी को नौकरी मिली उन्होंने गारंटी दी थी MSP दूंगा स्वामीनाथन रिपोर्ट लागू करूंगा किया उन्होंने उन्होंने गारंटी दी थी 2022 तक किसानों की आये धुगनी हो जाएगी होई कोई उन्होंने गारंटी दी थी 100 स्मार्ट सिटी बनाऊंगा बनाया कोई समा एक भी गारंटी पूरी ही आज केजिरेवाल आपको करेंटी देके जा रहा है, आज मैं आपको गारंटी देके जा रहा हूँ, ये केज़ुरेवाल की गारंटी है, मैंने दिल्ली वालों को जितनी अभी तक गारंटी दी सारी पूरी करी इसी दे दिल्ली वाले प्यार करते हैं आज मैं आपको गारंटी दे रहा हूं एक तो ये चार जोन को इंडिया गठवंदन की सरकार बन रही है केंदर में जो इंडिया गटबंदन की सरकार बनेगी उसमें आम आजमी पार्टी की भी इस्सेदारी होगी ये जो मैं गारंटी दे रहा हूँ ये केज़री वाल की गारंटी है इंडिया गटबंदन के साथियों से मैंने पूछा नहीं है लेकिन मैं उनको मनाकिक का पूरी कराओंगा पहली गारंटी पूरे देश में 24 गंदे बिजली का इंतजाम कर दूँगा दिल्ली में कर दिया पंजाब में कर दिया करना आता है दूसरी गारंटी गाओं गाओं में शानदार सरकारी स्कूल बना दूंगा पूरे देश में यह काम 75 साल पहले 350 में हो जाना चाहिए था स्बसे पहला काम अजादी के बाद यह होना चाहिए था गाउं गाउं के अंदर 6 school खुल दो रहा है कि वह दलती हो गई कोई नी हम पूरी करेंगे गाउं गाउं के अंदर शांदार सरकारी स्कूल बनाऊंगा, ऐसे स्कूल बनाऊंगा, आप अपने बच्चों को प्राइवेट से निकाल के सरकारी में बढ़के करा दो, तीसरी जी, गाउं गाउं के अंदर महले महले के अंदर महला क्लिनिक बना दूँगा, हर जिले के अंदर शांदार सरकारी सिव का सारा इदाज मुख्त करेंगे दवाईयां आपरेशन को ये या ये अस्मी राष्ट्र निर्मान यह चोथी बार कि चीन ने हमारी जमीन पर कप्धा करख पाकिस्तान पांचनी बात ये अगनी वीर स्कीम जो है ये अगनी वीर स्कीम बहुत बड़ा धोखा है हमारे बच्चों के साथ और केवल बच्चों के साथ नहीं हमारी सेना को कमजोर कर रहा है जो बच्चा चार साल के लिए सेना में जाएगा वो अपनी जान फुरी देगा चार साल के लिए अगनी वीर स्कीम को खतम करेंगे जितने बच्चे अभी तक अगनी वीर स्कीम में जाएं सब को पक्का कर देंगे एक बारी में सब को पक्ता करते हैं और उसके बाद रगुलर भड़ती होगी सेना के अंदर ये अगनी भी स्कीन में भड़ती नहीं की जाएगी छटी चीज स्वामी नातन रिकोर्ट लागू करेंगे सारी फसलों के उपर MSP पे फसले उठाई जाएंगे साथमी चीज मेरे सरकारी करमचारी वाई मैं भी सरकार में नौकरी कर चुका हूं वो बड़े दुखी हैं OPS लागू करेंगे होने जीएगी नहीं होने जीए ओल्ड पेंशन स्कीन लागू करेंगे आठाई बात भ्रष्टाचार दूर करेंगे इनकी जो वाशिंग मशीन वीजेपी वालों की सारे बड़े व्रष्टाचारी ओको दोदूखे और फिर IDK केस भी खतम भीजेपी इनकी वाश्चंग मशीन सबसे ज्यादा जष्टा-चार का कारण निकी वाश्चंग मशीन को चौड़ाहे बुलाकर तोड़ा जाएगा। असली भ रस्टा-चार खतं करेंगे जैसे दिल़्ी में और पंजाब में कि अभी पंजाब में हैं मैं अभी साल हुए 50 अजर से ज़्यादा सरकारीρά देठी और तीन लाग से ज़्यादा प्राइवेट रोजगार का इंतजाम कि यह तो दो करोड रोजगार का सब्सक्राइब करेंगे और मेरे आड़ी वाई जितने हैं आड़ी वाई ओं उसकता तो आड़ी वाई के लिए जो जो उनकि गर्ड वो चल रही है उनके लिए cały तरद करने करेंगे उनके समझाएं अब आपका समय आए चाहिए आपका सब्सक्राइब है यहां से निराज़नी होना चाहिए अब मैं सुशील गुपता जी के लिए तो वोट मांगने आया हैं जाडू पर वोट दोगे पूरे हर्याने के अंदर इंडिया घठवंदन को दस की दसीत देनी हैं भारत मता हैं